इस वीडियो में हम बात करेंगे अतरकारा जड़े बूटी के बारे में एनल साइक्लस पाइरेथरम के बारे में इसके इस्तेमाल करने का क्या तरीका है ये कहां से मिलता है और इसके क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं इससे पहले में स्टार्ट करूं फ्रेंड मैं उपसे एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये वीडियो एक डिटेल्ड रिसर्च के बात त्यार की गई है और इसमें किसी भी तरह की कोई बात पढ़ा चाहा कर या एक्सेजिरेट करके पेश नहीं की गई है सबसे पहले अकरकारा हर्प क्या है इसके बारे में बात करते हैं अकरकारा या एनसाइक्लस पाइरेथरम प्लांट फैमली प्लांट फैमली एस्टरेस इसे बिलॉंग करता है और ये एक सदा बाहर फ्लावरिंग प्लांट है यानि ये पौधा ऐसा नहीं होता है कि एक साल बाद खत्म हो गया फिर इसके बीजों से दुबारा पैदा होता है ये सदा बाहर होता है अगर कहीं हो गया तो ये मेंटेन रहता है और इस पर फूल भी आते है फ्रेंट इस पौध ही की जड़ यानि की रूट को दवाय मैडिस जो होता है वो 30 डिग्री नौर्थ के राउंड होता है अगर ये जड़ी बूटी आपके अरिया में पैदा नहीं होती तो बिलकुल परिशान होने की ज़रत नहीं है क्योंकि अब दुनिया की कोई भी जड़ी बूटी सबी देशों में एक्सपोर्ट करके बेंची जाती है और आप उनको अनलाइन मंगवा सकते हैं अब बात करते हैं अतरकारा के फायदों के बारे में फ्रेंड्स अतरकारा के में बैनिफिट्स कुछ इस तरह से हैं ये एक मैं टॉनिक है और इरेक्टाइल डिस फंक्शन लिबिडो एन्हेंस्मेंट में बहुत अच्छा काम करते हैं क्योंकि ये टेस्टोस्टोस्टोस्टोन लेविल को बढ़ाता है तो जो में प्रॉब्लम्स होती हैं उन्हें बहुत इफेक्टिव पाया गया है अतरकारा टेस्टोस्टोस्टोन लेविल को इंक्रीज करता है और क्लिनिकल ट्रायल्स में पाया गया है कि अतरकारा मुस एपिलेपसी या मिर्गी में भी अकरकारा फाइदेमन पाया गया है त्रेंट्स अब बात करते हैं कि अकरकारा का इस्तेमाल कैसे काना चाहिए अकरकारा अगर आपके एरिया में अवलबल है तो आप इसकी ड्राइड रूट्स खरीच सकते हैं सूखी हुई जड़ा आपको मार्केट से मिल जाएगी और उसको अच्छी तरह वाश करके सुखा कर उसका पॉर्डर बना सकते हैं और उस पॉर्डर को इस्तिमाल कर सकते हैं दो से तीन ग्राम अकरकारा पॉर्डर यानि की एक चौथाई चोटा चमच अकरकारा आप खाना खाने के बाद दिन में एक बार ले सकते हैं खाली पेटा आपको अकरकारा नहीं लेना है क्योंकि उससे आपको प्रॉब्लम हो सकते हैं जैसी की एसिडिटी अब बात करते हैं कि अतरकारा के क्या कुछ side effects भी हो सकते हैं फैंट एक बात मैं clear कर देना चाहता हूं कि कोई भी खाने पीने की चीज हो चाहे वो herbal medicines हो चाहे वो normally कोई भी खाने पीने की चीज हो या फिर allopathic medicine हो किसी भी जो हम खा पी रहे हैं किसी भी person को किसी भी चीज से side effect हो सकता है किसी चीज का कम side effect होता है किसी का जादा तो बहतर है कि जो doses बताई गई है और जितने वक्त तक लेने के लिए उसको बताया गया है उतने वक्त तक ही वो medicine लें जरुवत के इसाब से अगर आप overdose लेंगे तो side effect की संभावना बहुँ जादा बढ़ जाएगी तो friend अकरकारा के भी कुछ side effects है अगर overdose इसकी ले जाए तो vomiting, चक्कर आना, drops इस तरह के side effect, acidity side effects के पाए गए हैं कितने समय तक अकरकारा यूज कर सकते हैं और क्या इसका addiction भी हो सकता है यानि क्या अकरकारा को लगातार लेते रहने से इसके हम आदी भी हो सकते हैं Friends, अकरकारा को 3-4 हफ़तों तक लेने पर इसके result मिलने लगते हैं और यह addictive नहीं पाया गया है यानि अकरकारा को लेते लेते कोई इसका आदी नहीं होता है तो Friends, एक बाप भी से मैं अकरकारा को summarize कर देता हूँ अकरकारा या एनसाइक्लस पाइरेथरम एक perennial plant है, flowering plant है जिसकी जड़ को order के तोर पर इस्तिमाल कर सकते हैं आप या काड़ा भी बना सकते हैं उसका एनसाइक्लस पाइरेथरम एक clinical trial में पाया गया है कि ये testosterone level बढ़ाता है और body में anabolic activities को increase करता है तो ये एक powerful man tonic है और sexual weakness दूर करता है और body में anabolic activities को भी बढ़ाता है तो ये weight gain करने में मदद करता है तो जो दुबले पती लड़के हैं उनको अकरकारा इस्तिमाल करना चाहिए साथ ही अकरकारा को epilepsy में भी फाइदे मन माना गया है फ्रेंट अकरकारा एक से तीन gram लिया जा सकता है रोजाना और याद रहे कि इसको खाले पेट नहीं लेना है खाना खाने के बाद ही लेना है लगबक दो से तीन अफते तक अकरकारा लेते रहने से आपको इसका रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा अकरकारा आप रेगुलर यूज कर सकते हैं इसका आप आदे नहीं होंगे बट फिर भी मैं रिकमेंड करूँगा कि जब तक आपको जरुवत हो तब तक ही इसको ल अधेंटिक सोर्सिस से इनफॉर्मेशन ली जाती है तो थैंक्स फो वाचिंग इस वीडियो फिसिक वीडियो के साथ आएंगे तब तक के लिए गुडबाई